हेलो डियर स्टूडेंट्स, बच्चों आप अपनी जनरल नॉलेज की टेक्स्ट बुक ओपन कीजिए और इसमें हम चैप्टर थ्री तक कंप्लीट कर चुके हैं। आज न्यू चैप्टर है चैप्टर फोर, तो आप भी चैप्टर फोर ओपन कीजिए, page number nine. Page number nine में जो आपका न्यू चैप्टर है Plant Crossword, तो इस चैप्टर में हमें एक क्रॉसवर्ड कंप्लीट करना है, ठीक है। तो क्रॉसवर्ड जैसे कि आपको पता है कि कुछ बॉक्सेस हमारे पास होते हैं, छोटे-छोटे बॉक्स, और इसमें क्या करना है, वर्ड्स हमें कंप्लीट करना होता है, ठीक है। तो ये जितने भी वर्ड्स हैं ये प्लांट्स के वर्ड्स हैं। जो भी हम प्लांट्स में वर्ड यूज़ करते हैं, प्लांट्स के नाम या प्लांट्स से रिलेटेड ही कुछ भी वर्ड, कोई भी शब्द, ठीक है, तो उन्हीं शब्दों से प्लांट्स से रिलेटेड शब्द ही हमें इसमें फुलफिल करने हैं। ओके, तो आप देखेंगे यहाँ पर कुछ डिटेल्स हमें दी गई है, इसके अकॉर्डिंग ही हमें यहाँ पर वर्ड कंप्लीट करना है, ठीक है। तो आप देखेंगे जैसे, आ, इसमें हमें क्या पूछा गया है इस सब, इस चैप्टर में, ये इंट्रो आप पढ़िए, read the clues and fill in the missing letters to complete the crossword given below. Below given below यानी कि नीचे जो, अ, क्रॉसवर्ड दिया गया है इसे हमें कंप्लीट करना है। कैसे? रीड द क्लूज, ये इन्होंने पहले लिखा है रीड द क्लूज, क्लूज कहाँ है? ये है क्लू, ठीक है। तो इन क्लू का हमने पढ़ना है और उनके अकॉर्डिंग ही हमें वर्ड फिल करने हैं इस क्रॉसवर्ड में। ओके बच्चों, तो देखिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले आपको अपनी नोटबुक पर भी इसी तरह का एक क्रॉसवर्ड तैयार करना है, ठीक है। शुरू में अभी हम क्या करेंगे, अभी आप सिर्फ समझेंगे, ठीक है। आपको जैसे जैसे मैं आपको बताऊंगा आपको समझना है, उसके बाद फिर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे हमें इसे नोटबुक पर भी लिखना है। ओके, तो आपको क्या करना है बच्चों, पहले हम आज अक्रॉस में करेंगे। देखिए दो तरीके से क्रॉसवर्ड फिल किया जाता है। एक होता है इस तरह से, ये इस तरीके से, यानी कि लेफ्ट से राइट जो हम लिखते हैं, तो लेफ्ट से राइट की तरह लिखने के लिए अक्रॉस कहा जाता है, अक्रॉस में भरना होता है, क्रॉस करना यानी कि उसको, ठीक है। और एक होता है डाउन में, इस तरह से। ठीक है, तो आप यहाँ पे देख रहे हैं दो तरीके से लिखा जाए, लिखा जाएगा। एक तो ये है जी से ई की तरफ लिखना है, ओके, ये है अक्रॉस, इसकी डिटेल यहाँ दी गई है। तो यहाँ से फिल करके हमको अक्रॉस में फुलफिल करना है लेटर्स। और एक है डाउन में, इस तरह से ई से नीचे की तरफ, ये ई है ना, ई से नीचे की साइड हमें फिल करने हैं लेटर, यानी कि वर्ड हमें, और ये इसकी डिटेल यहाँ दे रखी है। तो यहाँ हमने डिटेल पढ़ेंगे और इसे फुलफिल करेंगे। तो ये हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। आज के वीडियो में हम अक्रॉस सिर्फ इसे, यानी कि अक्रॉस कैसे, लेफ्ट से राइट की तरफ इसे फिल करेंगे। ओके, तो देखिए, आप देखिए इसे पढ़िए। सबसे पहले क्लू को आपको पढ़ना होगा। ये देखिए, this is a building where plants such as flowers and vegetables are grown. It usually has a glass और ट्रांस, uh, ट्रांसलूसेंट प्लास्टिक स्ट्रक्चर। देखिए, इसमें एक स्ट्रक्चर के बारे में बताया जा रहा है कि ये एक स्ट्रक्चर है और इसमें क्या किया जाता है, इसमें फ्लावर्स या वेजिटेबल्स ग्रो किए जाते हैं। क्या किया जाता है इसमें, एक स्ट्रक्चर है और ये स्ट्रक्चर किस तरह कैसा है, एक बिल्डिंग की तरह है। कैसा है, दिस इज अ बिल्डिंग, ये एक बिल्डिंग है और कैसा है, जहाँ पर प्लांट्स, कैसे प्लांट्स, फ्लावर्स या वेजिटेबल्स ग्रो किए जाते हैं। This is a building where plants such as flowers and vegetables are grown. It usually has a glass और ट्रांसल्यूसेंट प्लास्टिक स्ट्रक्चर। ये यूजुअली कैसा बना होता है ये स्ट्रक्चर, ये बिल्डिंग, ये ग्लास की बनी है, या तो ये कांच का बना होता है या फिर ये प्लास्टिक का बना होता है बच्चों। ठीक है, तो आपने देखा होगा अक्सर आपने प्लास्टिक के स्ट्रक्चर देखे होंगे, जैसे पॉली हाउस। पॉली हाउस के बारे में अगर आपने पढ़ा होगा तो पॉली हाउस एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है जिसके अंदर हम प्लांट्स ग्रो कर सकते हैं, यानी कि, अ, पौधे उगा सकते हैं इसके अंदर। ठीक है, तो इसे क्या कहा जाता है, इस स्ट्रक्चर को क्या कहा जाता है? तो एक तो हम, एक तो मैंने आपको बताया पॉली हाउस, लेकिन एक और वर्ड इसके, इसके लिए यूज़ होता है, वो क्या होता है, हमें क्रो-, अक्रॉस में भरना है, यानी कि इस तरीके से। तो यहाँ पहला देखिए, हम पहला पढ़ रहे थे ना, फर्स्ट हम पढ़ रहे थे, तो आपको पह-, फर्स्ट यहाँ पे लिखा है, ये देखिए फर्स्ट अक्रॉस में जी से ई तक, तो यहाँ पर हम लिखेंगे ग्रीन हाउस, ये है ग्रीन हाउस। तो उसे प्लॉ-, जो पॉली, अ, पॉली हाउस जो होता है, पॉली हाउस का एक दूसरा नाम होता है ग्रीन हाउस, यानी कि ऐसा हाउस जिसके अंदर ग्रीन वेजिटेबल्स या फ्लावर्स हम ग्रो कर सकते हैं। तो ये है ग्रीन हाउस। तो इसको कैसे लिखेंगे ये मैं आपको नेक्स्ट अभी, अ, इसके बाद अभी नोटबुक में बताऊंगा। ठीक है, अब देखिए से, अ, यहाँ पर फ़ोर्थ पे आ जाइए, ठीक है, क्योंकि इसके बाद फ़ोर्थ है अक्रॉस में, इस तरीके से ये देखिए, ये फ़ोर्थ है ना, यहाँ पे फ़ोर्थ लिखा है आपके बुक में, तो ये भी अक्रॉस में है, यानी कि लेफ़्ट से राइट की तरफ़ हमें लिखना है। तो फ़ोर्थ नीचे पढ़िए, this is a holy plant in Hinduism. ये क्या हिंदुइज्म यानी कि हम जो जो भी हिंदू लोग हैं सोसाइटी में, जो जो भी हिंदू लोग होते हैं, हिंदुइज्म यानी कि हिंदुत्व में, हिंदू जो रिलीजन है, जो धर्म है, उसमें क्या है, this plant, this is a holy plant, ये एक पवित्र पौधा है। तो एक ऐसा पौधा जो काफ़ी पवित्र है, यानी कि प्योर है, काफ़ी उसे होली प्लांट कहा जाता है, यानी कि पवित्र पौधा जिसे, जिसकी हम पूजा भी करते हैं हिंदू लोग, ठीक है। तो उसे क्या कहा जाता है, आप यहाँ देखिए टी लिखा है, इस फोर के बारे में हम पढ़ रहे हैं यहाँ नीचे, और यहाँ पर फोर वाले में हम फिल करेंगे, क्या करेंगे, फोर वाले में एक तो टी लिखा है और एक एस लिखा है, क्या कर, कैसे कंप्लीट होगा, ये होगा तुलसी। ये कौन सा वर्ड है, तुलसी। तो तुलसी को हमने कंप्लीट करना है, ओके। तुलसी एक ऐसा पौधा है जो हिंदुइज्म में, यानी कि जो हिंदू धर्म में उसे होली प्लांट कहा जाता है, यानी कि पवित्र पौधा कहा जा सकता है जिसकी हम पूजा करते हैं, ठीक है। अब देखिए फाइव कौन सा, यहाँ पर ये भी लेफ्ट से राइट फिल किया जाएगा, फिफ्थ वाला। तो इसे पढ़ते हैं नीचे, इट्स लीव्स आर, यहाँ पढ़िएगा, ठीक है, फिफ्थ वाला, its leaves are used as serving plates in South India, food is served on its leaves. देखिए साउथ इंडिया में, यानी कि नीचे दक्षिणी जो हमारा भारत का जो दक्षिणी हिस्सा है, जो नीचे साउथ की तरफ जो हिस्सा है, जो स्टेट्स हैं साउथ के, वहाँ पर कैसा कल्चर है, वहाँ पर जो खाना होता है उसे परोसा जाता है कैसे, थालियों में नहीं, उसे पत्तों में परोसा जाता है। कैसे, पत्तों में, किस कि, किस पौधे के पत्तों में, बनाना, यानी कि केले, केले का जो पेड़ होता है उसके बड़े बड़े चौड़े चौड़े पत्ते होते हैं, तो उनमें खाना परोसा जाता है, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए, this its leaves are used as serving serving plates, serving plates की तरह इसको यूज़ किया जाता है, इसकी पत्तियों को, ठीक है, साउथ इंडिया में खासकर, ठीक है। तो ये फिफ्थ वाला है, फाइव नंबर है, बी लिखा हुआ है और हमें इसे आगे तक कंप्लीट करना है, लेफ्ट से राइट तक के लिए। तो ये है बनाना, ओके, बनाना का ये पेड़ के बारे में कहा जा रहा है।
अब सेवेंथ देखिए, यहाँ पर यह है सेवेंथ नंबर और नीचे पढ़ेंगे हम इसके बारे में। Seventh, a wild plant growing in a place where it is not wanted. ऐसे वाइल्ड प्लांट्स, प्लांट के बारे में यहाँ पर बताया जा रहा है, ऐसे वाइल्ड प्लांट्स जो ग्रो करते हैं ऐसी जगह पर जहाँ पर हम इन्हें नहीं चाहते। मतलब हम देखिए, हम खेती करते हैं ना, फार्मिंग करते हैं, वहाँ पर हमने कोई चीज़ उगाई, कोई कल्टीवेशन किया और उसमें कुछ पौधे ऐसे उग जाते हैं जो हम नहीं चाहते कि ये पौधे उगें, तो उन्हें क्या कहा जाता है? ऐसे पौधे क्या करते हैं, जो हम, हमने कोई पौधा लगाया, हमने कोई क्रॉप लगाई, उसके बीच ये पौधे उग जाते हैं, तो उस पौधे के लिए जो ज़रूरी न्यूट्रिएंट्स हैं, जो खाना होता है पौधे का, वो, वो ख-, दूसरे पौधे खा लेते हैं। तो इसलिए हम ऐसे पौधे नहीं चाहते जो हमारे, हमारी फसल का खाना खा, खा ले, ठीक है। तो इन्हें क्या कहा जाता है? यहाँ पे डब्ल्यू लिखा हुआ है और हम, हमें आगे फिल करना है, तो ये है वीड, खरपतवार। आपने नाम सुना होगा, जो घास उग जाती है फसल के बीचों बीच, तो हम उसे निकाल के अलग कर देते हैं, ठीक है, तो उसे कहा जाता है वीड। ओके, तो कैसे करेंगे इसे? ये तो हमने आज पढ़ा अक्रॉस के बारे में, डाउन के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। ओके, तो अब आपने क्या करना है, अपनी नोटबुक पे ऐसा एक Crossword बनाना है। सबसे पहले आज की डेट और डे लिखेंगे, चैप्टर नंबर फोर है और Plant Crossword है ये, ठीक है। तो ये क्रॉसवर्ड आपको सबसे पहले इस तरी-, इसी तरीके से जैसे हमने यहाँ पर बनाया है आपकी बुक में है, वैसे ही यहाँ पर क्रॉसवर्ड बनाना है। जैसे यहाँ पे फर्स्ट में क्या है, अक्रॉस में है इस तरीके से जी से लेकर ई तक, फिर फोर्थ है, फिर फाइव है, फिर सेवन है, ये अक्रॉस में है, और फिर डाउन में है, जैसे number two, number three, number six, number eight, ठीक है, ये इस तरह से, ये एट, ये एट नंबर जो है ये किस तरह से है, ये इस तरीके से है, ऊपर से नीचे की तरफ, डाउन की तरफ, ठीक है। तो ये हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। अभी हम क्या करेंगे, इस तरीके से आज तो सबसे पहले क्रॉसवर्ड हम बना देंगे ऐसा, आपको भी सेम ऐसा ही क्रॉसवर्ड अपनी बुक में बनाना है। उसके बाद हम इसे फिल करेंगे। कैसे, ये देखिए, हम अक्रॉस में कर रहे हैं तो हमने फर्स्ट लिखा ग्रीन हाउस, पहला जो आ, हम वर्ड लिखेंगे वो लिखेंगे ग्रीन हाउस। फोर्थ में हम लिखेंगे तुलसी। जो भी बॉक्स हमारे देखिए यहाँ पर ब्लैंक है, ठीक है, उन्हें हम फिल करेंगे। ये देखिए यहाँ पर पहले पे हमने ग्रीन हाउस लिखा, फोर्थ पे हमने तुलसी लिखा, फिफ्थ पे हमने बनाना लिखा और फाइव में लिखा हमने वीड यानी खरपतवार, ठीक है। तो ऐसे ही आपको अपनी नोटबुक पे ये बनाना है। और उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम ये जो डाउन में है सेकेंड, ये थर्ड, ये सिक्स्थ वाला और ये एट्थ वाला, ये डाउन वाले हम नेक्स्ट वीडियो में इन्हें कंप्लीट करेंगे। तो आज आपको अपनी नोटबुक में ये क्रॉसवर्ड बना के इसको इतना सा लिख देना है, ओनली अक्रॉस वाले वर्ड। ठीक है बच्चों, ये आप लिखिए, फिर हम नेक्स्ट वीडियो में आगे करेंगे इसे कंप्लीट।